स्वागत है दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल Nivesh Tips में। दोस्तों इन्वेस्टमेंट के लिए हमारे पास में कई सारे ऑप्शंस होते हैं, जैसे F D, R D, P P F. इसके अलावा शेयर मार्केट में भी आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, लेकिन इन सबसे सबसे बेस्ट ऑप्शन जो निकल कर आता है वो है म्यूचुअल फंड का। एफ डी, आर डी और पी पी एफ के अगर हम कंपैरिजन करें तो म्यूचुअल फंड के अंदर हमें ज़्यादा रिटर्न मिल जाते हैं। शेयर मार्केट के अंदर विदाउट एक्सपीरियंस अगर हम अपना इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वहाँ पर हमारे पैसे पर रिस्क होता है, क्योंकि शेयर मार्केट में हमें ज़्यादा नॉलेज नहीं होती, वहाँ पर बहुत ज़्यादा डीप नॉलेज की ज़रूरत होती है, चाहे वो फंडामेंटल एनालिसिस हो, टेक्निकल एनालिसिस हो, इन सब चीज़ों के कॉम्बिनेशन के बावजूद ही हम शेयर मार्केट से अच्छा रिटर्न प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन म्यूचुअल फंड के अंदर ऐसा नहीं है। म्यूचुअल फंड के अंदर जो पैसा हम इन्वेस्ट करते हैं वहाँ पर बहुत सारे लोग अपना पैसा म्यूचुअली इकट्ठा होता है और उसके बाद में उस पैसे को एक एक्सपीरियंस्ड फंड मैनेजर मैनेज करता है। वो शेयर मार्केट की अलग-अलग कंपनीज़ के अंदर फंडामेंटल एनालिसिस करके, टेक्निकल एनालिसिस करने के बावजूद वहाँ पर पैसा इन्वेस्ट करते हैं और इसी कारण हमें शेयर मार्केट जैसे रिटर्न म्यूचुअल फंड से प्राप्त हो जाते हैं। तो किसी भी म्यूचुअल फंड के अंदर जब हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वहाँ पर हमें कई सारी कैटेगरी के म्यूचुअल फंड्स देखने को मिलते हैं, जैसे इक्विटी कैटेगरी के म्यूचुअल फंड्स होते हैं, हाइब्रिड म्यूचुअल फंड्स होते हैं, डेट म्यूचुअल फंड्स होते हैं। मेनली ये तीन कैटेगरी होती हैं म्यूचुअल फंड के अंदर। अब इक्विटी कैटेगरी में भी अलग-अलग कैटेगराइज उसको किया गया है, जैसे लार्ज कैप या ब्लू चिप म्यूचुअल फंड्स होते हैं, मिड कैप म्यूचुअल फंड्स होते हैं और स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड्स होते हैं। अब अगर आपका व्यू ज़्यादा बड़ा है, ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है या हम किस पर्पज़ से अपना इन्वेस्टमेंट शुरू कर रहे हैं, हमारा गोल क्या है, उसको ध्यान में रखते हुए हमें अपनी म्यूचुअल फंड स्कीम का सिलेक्शन करना चाहिए। फॉर एग्जांपल, आपके पास में ज़्यादा समय है, पाँच साल या उससे ज़्यादा का समय है, तो फिर आप स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड को चुन सकते हैं, क्योंकि लार्ज कैप, स्मॉल कैप और मिड कैप तीनों ही म्यूचुअल फंड्स के अंदर रिस्क जो होता है वो अलग-अलग इन्वॉल्व होता है। अगर हम बात करें दोस्तों लार्ज कैप या ब्लू चिप म्यूचुअल फंड की, तो उसके अंदर रिस्क कम होता है और रिटर्न भी थोड़ा स्मॉल कैप और मिड कैप के कंपैरिजन में कम मिलता है। वहीं मिड कैप के अंदर रिस्क ज़्यादा होता है तो रिटर्न भी ज़्यादा होता है लार्ज कैप या ब्लू चिप म्यूचुअल फंड्स के कंपैरिजन में। तीसरी तरफ जो हाइब्रिड म्यूचुअल फंड्स होते हैं, हाइब्रिड म्यूचुअल फंड्स के अंदर कॉम्बिनेशन होता है, यहाँ पर रिस्क और रिटर्न दोनों ही मॉडरेट होते हैं। तो इसलिए हमें अपने पर्पस को, अपने गोल को ध्यान में रखते हुए ही इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। अगर आपका व्यू पाँच साल या उससे ज़्यादा का है तो फिर आप स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड्स के अंदर जाते हैं, या अगर आपका व्यू पाँच साल या उससे कम का है तो फिर आप लार्ज कैप या ब्लू चिप म्यूचुअल फंड के अंदर जा सकते हैं। अब म्यूचुअल फंड में हम इन्वेस्टमेंट का चुनाव कैसे करते हैं? म्यूचुअल फंड अलग-अलग ए एम सीज़ के द्वारा चलाया जाता है, जैसे एस बी आई अपनी एक ए एम सी रन करती है, रिलायंस निप्पॉन रिलायंस के नाम से म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट किया जाता है, वो एक अलग एएमसी है। इसके अलावा आईसीआईसीआई की अपनी एएमसी है, एचडीएफसी की अपनी एएमसी है। भले ही चाहे आप किसी भी एएमसी का चुनाव करके इन्वेस्टमेंट करें, लेकिन वहाँ पर आपको पहले से ये पता होना चाहिए कि आप किस टाइप के म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं। मान लीजिए आप SBI का ही अगर हम एग्जांपल लें तो SBI के अंदर आपको तीनों कैटेगरी के Mutual Funds मिलेंगे, चाहे वो इक्विटी कैटेगरी हो, हाइब्रिड कैटेगरी हो या डेट कैटेगरी हो। डेट कैटेगरी के अंदर दोस्तों हमें एफडी आरडी के कंपैरिजन में ज़्यादा रिटर्न्स मिल जाते हैं, लेकिन वहाँ पर उससे ज़्यादा रिटर्न नहीं मिलते। मैक्सिमम वहाँ पर आठ से दस परसेंट के मैक्सिमम हमें रिटर्न देखने को मिलते हैं, लेकिन ये एफडी आरडी से कहीं ज़्यादा होता है। अगर हम स्मॉल कैप की बात करें तो वहाँ पर दोस्तों हमें पंद्रह से पच्चीस परसेंट तक के रिटर्न्स एनुअली बेसिस पर देखने को मिल जाते हैं। लार्ज कैप की अगर हम बात करें तो दस से पंद्रह परसेंट के बीच में हमें रिटर्न्स देखने को मिल जाते हैं। अब अगर दोस्तों आप एफडी या आरडी के कंपैरिजन में ही ज़्यादा एक दो परसेंट रिटर्न ले पाना चाहते हैं तो फिर आप डेट म्यूचुअल फंड के अंदर जा सकते हैं। और अगर आप मान लीजिए बारह या पंद्रह परसेंट के रिटर्न चाहते हैं तो फिर आप लार्ज कैप को चुन सकते हैं, जिसके अंदर आपका व्यू पाँच साल के आसपास का होना चाहिए। और अगर आप दोस्तों उससे ज़्यादा रिटर्न पाना चाहते हैं तो फिर आपका व्यू बड़ा होना चाहिए, यानी पाँच साल या उससे ज़्यादा का समय अगर आपके पास में है तो फिर आप मिड कैप कैटेगरी के अंदर जा सकते हैं, जहां पर आपको लगभग बारह से पंद्रह परसेंट या पंद्रह अट्ठारह परसेंट के बीच में रिटर्न्स मिल जाते हैं। अगर हम बात करें दोस्तों स्मॉल कैप की, तो स्मॉल कैप के लिए आपका व्यू भी पंद्रह साल, दस साल या उससे ज़्यादा का होना चाहिए, क्योंकि फिर आप मार्केट के फ्लक्चुएशन से आपके ऊपर कोई भी इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। एक बार अगर मार्केट नीचे आ जाएगी और वहाँ पर भी आप अपना इन्वेस्टमेंट करेंगे तो वो बैलेंस हो जाता है। और कंटिन्यू अगर आप अपना इन्वेस्टमेंट करेंगे तो स्मॉल कैप Mutual Funds के थ्रू आपको लगभग दोस्तों पंद्रह से अट्ठारह परसेंट या बीस परसेंट के returns easily small cap category के जो Mutual Funds हैं उनके अंदर देखने को मिल जाते हैं। अब दोस्तों आपने मान लीजिए SBI को चुना है, आपका व्यू पाँच साल या उससे ज़्यादा का है तो आप मिड कैप का कोई भी म्यूचुअल फंड चुन सकते हैं। SBI blue chip fund है अगर आपका व्यू पाँच साल या उससे कम का है, और डेट म्यूचुअल फंड के अंदर कई सारे Mutual Funds हैं अगर आपका आप सिर्फ और सिर्फ एफडी और आरडी के कंपैरिजन में ज़्यादा रिटर्न पाना चाहते हैं। अब हम इन्वेस्टमेंट कैसे करेंगे? इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको पहले आपको अपना फाइनेंशियल टारगेट फाइनल करना है, उसके बाद आपको स्कीम फाइनलाइज करनी है, उसके बाद आपको दोस्तों अपना इन्वेस्टमेंट शुरू करना है। अब इन्वेस्टमेंट के लिए आप किसी भी एमसी के साथ जा सकते हैं, जैसे SBI, ICICI, Nippon India या मिरे एसेट के Mutual Funds हैं। जिस भी कैटेगरी एमसी के अंदर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहें वहाँ पर कर सकते हैं। सभी तरह की कैटेगरी Mutual Funds की जो मैंने आपको बताई हैं वो सभी के अंदर आपको देखने को मिलेंगी। सभी एमसीज़ के अंदर म्यूचुअल फंड की सभी कैटेगरी अवेलेबल होती हैं। अब आप इन्वेस्टमेंट कैसे करेंगे? इन्वेस्टमेंट करने के दोस्तों कई सारे तरीके हैं। जैसे आप अगर चाहें तो इन्वेस्टमेंट दोस्तों आप खुद से भी कर सकते हैं, आप किसी एजेंट की हेल्प से भी कर सकते हैं और आप ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू भी कर सकते हैं।
बहुत सारे दोस्तों मीडिएटर भी हैं, जैसे ग्रो है या ZERODHA है, इनके थ्रू भी आप अपना इन्वेस्टमेंट खुद से कर सकते हैं। अगर आपको अपना इन्वेस्टमेंट खुद से करना है देन आपके पास में एक डीमैट अकाउंट होना चाहिए। ये डीमैट अकाउंट आप ZERODHA के अंदर या ग्रो के अंदर खोल सकते हैं। उसके बाद जिस भी कैटेगरी के अंदर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो वहाँ पर उसकी पूरी लिस्ट मिल जाएगी। उसमें से किसी भी फंड को चुनकर आप अपने इन्वेस्टमेंट की जर्नी को शुरू कर सकते हैं। अगर हम बात करें दोस्तों कि हमें डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करने में और हमें किसी एजेंट के थ्रू इन्वेस्टमेंट करने में क्या डिफरेंस नज़र आता है, तो अगर आप म्यूचुअल फंड के अंदर एक्चुअली दो तरह का इन्वेस्टमेंट होता है, पहला रेगुलर और दूसरा डायरेक्ट। अगर आप रेगुलर इन्वेस्टमेंट करेंगे तो एक एजेंट कमीशन आपके फंड की ग्रोथ से कटकर दोस्तों एजेंट को चला जाता है। वहीं अगर आपका इन्वेस्टमेंट डायरेक्ट कैटेगरी में है देन जो भी आपका फंड परफॉर्म करेगा, उसकी जो भी परफॉर्मेंस होगी, उसका टोटल प्रॉफिट या टोटल ग्रोथ का लाभ जो मिलेगा वो सिर्फ और सिर्फ आपको ही मिलेगा। अगर आप खुद से इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है ग्रो और ZERODHA का, तो आप इनके अंदर अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इन डीमैट अकाउंट ओपन करने के लिए आपके पास में पैन कार्ड, आधार कार्ड और ये दोनों चीज़ें आपके मोबाइल से लिंक्ड होनी चाहिए। उसके बाद में आप अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। वहीं अगर आप किसी एजेंट के थ्रू करेंगे तो फिर आपको भी इन सारी चीज़ों की फिर भी ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन उस केस में दोस्तों आपके फंड की ग्रोथ से एक से डेढ़ परसेंट का जो ग्रोथ है उसका लाभ सिर्फ और सिर्फ आपके एजेंट को चला जाएगा। ऑफिशियल वेबसाइट से भी आप खुद से कर सकते हैं अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। तो दोस्तों म्यूचुअल फंड सबसे बेस्ट ऑप्शन माना जाता है। यहाँ पर रिस्क कम है क्योंकि जो हमारा पैसा है, जो फंड है, उसको दोस्तों मैनेज बहुत ही एक्सपीरियंस्ड पर्सन करते हैं। और इसके अलावा अगर आप शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो वहाँ पर रिस्क थोड़ा ज़्यादा होता है। और अगर आप दोस्तों एफ डी आर डी में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो फिर इन्फ्लेशन के बराबर ही आपको रिटर्न्स देखने को मिलते हैं। तो ये आपको सोचना है आपके फाइनेंशियल टारगेट के अकॉर्डिंग कि आपको कहाँ पर सबसे ज़्यादा सुविधा मिल सकती है, क्या आपका टारगेट है। अगर आपका एक या दो साल का टारगेट है तो फिर आप डेट म्यूचुअल फंड के अंदर जा सकते हैं, वहाँ पर भी आपको एफ डी आर डी के कंपैरिजन में ज़्यादा रिटर्न मिल जाएंगे। और अगर आप दो चार छः महीने के लिए या एक साल के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो फिर आप एफ डी आर डी में इन्वेस्टमेंट करके फिक्स रिटर्न प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद।